ये वीडियो उन लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है जो Shopify dot com के ऊपर अपना Dropshipping Account क्रिएट करना चाहते हैं और पैसे कमाना चाहते हैं। यहाँ पर मैं आपको ए से लेकर जेड तक का पूरा प्रोसेस बताऊंगा। कुछ भी अगर आपको डाउट रहता है तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर लिख देना, ठीक है। तो वीडियो करते हैं स्टार्ट। अकाउंट क्रिएट करने के लिए सबसे पहले आपको आना होगा इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर, इस पेज पर। इस पेज का लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा, जहां से आप इस पेज पर डायरेक्ट आ सकते हो, ठीक है। यहाँ पर आपको सिंपली अपनी एक ईमेल आईडी डालनी होगी। इसके बाद स्टार्ट फ्री ट्रायल पर क्लिक कर देना है। इसके बाद देखिए यहाँ पर लिखा आता है कि क्या आप अभी स्टार्ट कर रहे हो या आप ऑलरेडी आपने अभी स्टार्ट किया है। एक सेकेंड, ठीक है, अभी आपने स्टार्ट किया है या आप पहले से कोई सामान ऑलरेडी बेच रहे हो, ठीक है। तो अभी हम जस्ट स्टार्ट कर रहे हैं, फर्स्ट टाइम अकाउंट क्रिएट कर रहे हैं, तो यहाँ पर हम क्लिक कर लेंगे, ठीक है। इसके बाद सिंपली नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे।
इसके बाद देखिए बहुत सारे यहाँ पर हमारे सामने ऑप्शन आ जाएंगे कि आप किस तरीके से अपने प्रोडक्ट को बेचना चाहते हो, ठीक है।
इसके बाद आपके सामने ये वाला पेज खुलेगा। यहाँ पर पूछा जा रहा है कि भाई आप अपने प्रोडक्ट को किस तरीके से बेचना चाहते हो, बेचना पसंद करोगे, ठीक है। बहुत सारे तरीके हैं, आपको यहाँ पर online स्टोर बनाकर बेच सकते हो। इसके अलावा आप यहाँ पर sale at retail store, popups या अदर फिजिकल लोकेशन में बेच सकते हो। इसके अलावा यहाँ पर आप वेबसाइट के थ्रू बेच सकते हो या फिर आप सोशल मीडिया के थ्रू बेच सकते हो या फिर ऑनलाइन मार्केट प्लेस के थ्रू भी यहाँ पर सेल कर सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से आप यहाँ पर बेच सकते हो, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर जो सबसे कॉमन अभी तरीका है वो होता है online स्टोर बनाकर। यहाँ पर आपको अपना एक online स्टोर बनाना होगा जिसमें आप सारे प्रोडक्ट को ऐड कर दोगे। एक तरह से मान लीजिए आपकी वेबसाइट बन जाएगी जो कि Shopify की तरफ से ही होगी, और वहाँ पर आप अपने सारे प्रोडक्ट को छांट छांट के रख दोगे भाई ये मेरे प्रोडक्ट हैं। कोई भी कस्टमर आपके पेज पर आएगा तो वो सारे प्रोडक्ट को एक साथ देख सकता है और वहाँ से जो भी उसको बाय करना होता है वो बाय करता, बाय कर सकता है, ठीक है। तो ये बेसिकली अभी सिंपल मेथड है। इसके अलावा अगर आपके पास वेबसाइट है या फिर ब्लॉग, आप ब्लॉगर ब्लॉग वगैरह बनाते हो, ब्लॉग सॉरी लिखते हो, तो वहाँ पर भी आप डायरेक्टली अपने प्रोडक्ट के लिंक को ऐड कर सकते हो और वहाँ पर बाय बटन लगा सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने दोनों ऑप्शन सेलेक्ट कर लिए हैं क्योंकि मेरे पास वेबसाइट भी है और मैं online स्टोर यहाँ पर ओपन करना भी चाहता हूँ। तो आपके हिसाब से जो भी आपको सुटेबल लगता है उस पर आप क्लिक कर दीजिए। इसके बाद सिंपली नेक्स्ट पे क्लिक करना है।
इसके बाद पूछा जा रहा है कि आप क्या बेचना चाहते हो। तो यहाँ पर बहुत सारे प्रोडक्ट बताए गए हैं, जैसे कि आप प्रोडक्ट खुद बनाते हो, उसको बना के बेचोगे। इसके अलावा आप डिजिटल प्रोडक्ट बेचना चाहते हो, या आप ड्रॉप शिपिंग करना चाहते हो, या आप सर्विस वगैरह प्रोवाइड करते हो, जैसे कि कोचिंग, हाउस कीपिंग, कंसल्टिंग वगैरह की, या फिर आप प्रिंट ऑन डिमांड प्रोडक्ट बनाते हो, मतलब आपके पास ऑर्डर आएगा फिर आप प्रिंट वगैरह करोगे, डिजाइन बनाओगे, उसके बाद बेचोगे। ये सारे ऑप्शन है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर फिलहाल जो वीडियो बना रहा हूँ वो बना रहा हूँ ड्रॉप शिपिंग के लिए, ठीक है। तो मैं यहाँ पर ड्रॉप शिपिंग ही सिलेक्ट करूँगा, बाकी आप अपने हिसाब से यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। तो मैं ड्रॉप शिपिंग पे यहाँ पर क्लिक कर लेता हूँ। इसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। इसके बाद पूछा जा रहा है कि आपका जो बिजनेस है वो कहाँ पर है। तो हमारा बिजनेस इंडिया में हम कर रहे हैं, इंडिया से कर रहे हैं, तो इंडिया ही सिलेक्ट रहने दूंगा। इसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करूँगा। इसके बाद आपको यहाँ पर अपनी एक ईमेल आईडी सेलेक्ट करनी होगी जिससे कि आप अपने अकाउंट को क्रिएट कर सको, ठीक है। तो मैं simply sign up with Google पे क्लिक करके उस ईमेल आईडी को यहाँ पर सेलेक्ट कर लूँगा। इसके बाद दोस्तों आपके सामने ये वाला पेज खुलेगा। यहाँ पर हम एक एक करके अपने Shopify dropshipping account को क्रिएट कर सकते हैं, सेटअप कर सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर online स्टोर दिख रहा होगा इस साइड में, यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है online स्टोर। तो यहाँ पर हमें क्लिक करना होगा। सिंपली मैं इस पर क्लिक करता हूँ। इसके बाद थीम्स पे यहाँ पर ऑटोमेटिक क्लिक हो जाएगा। और यहाँ पर दोस्तों आपके सामने बहुत सारी थीम्स आ जाएंगी। एक तरह से मान लीजिए आपका जो स्टोर बनेगा वो किस तरीके से यहाँ पर शो करेगा वो आपको यहाँ पर सेट करना है, ठीक है। वो थीम आपको यहाँ पर सेट करनी है। और यहाँ पर नीचे की साइड पे आपको आना होगा और यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है explore more themes, visit theme store, इस पर क्लिक करना है, ठीक है। इसके बाद देखिए आपके सामने बहुत सारी थीम्स आ जाएंगी। सिंपली यहाँ पर हम फ्री पे क्लिक करेंगे तो जो फ्री थीम्स होंगी सिर्फ वही यहाँ पर दिखाई देंगी, ठीक है। सिंपली इस पेज को नीचे करेंगे और यहाँ पर दोस्तों देखिए इस तरीके से आपका स्टोर दिखेगा अगर आप ये थीम लेते हो, इस तरीके से दिखेगा अगर आप ये थीम लेते हो। तो मैं सिंपली रिफ्रेश वाली थीम ही ले रहा हूँ, ये वाली, ये वाली, ठीक है। सिंपली इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर हम ट्राई थीम इस पर क्लिक करेंगे, ठीक है। इसके बाद देखिए दोस्तों हमारी जो थीम थी जो अभी हमने सेलेक्ट करी थी वो हमारी लाइब्रेरी में यहाँ पर सेव हो जाएगी। आपको दिख रहा होगा हमारी जो थीम थी वो यहाँ पर हमारी लाइब्रेरी में सेव हो गई है, ठीक है। तो इसको पब्लिश करने के लिए, अप्लाई करने के लिए सिंपली हम पब्लिश पे क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर हम पब्लिश पे क्लिक करेंगे, ठीक है।
इसके बाद देखिए हमारी जो थीम थी वो चेंज हो चुकी है और हमारी थीम हो गई है रिफ्रेश। देखिए लिखा गया करंट थीम में रिफ्रेश, यही थीम अभी हमने सेलेक्ट करी थी, ठीक है। अब इसको कस्टमाइज करने के लिए हम सिंपली कस्टमाइज पे क्लिक करेंगे। इसके बाद दोस्तों आपके सामने आपका जो स्टोर है वो किस तरीके से दिखेगा, इसका पूरा एक तरह से लेआउट आ गया है। इसको आप चेंज भी कर सकते हो, कस्टमाइज भी कर सकते हो, ठीक है। जैसे कि अगर आपको ये स्टोर अपना मोबाइल में देखना है कि भाई मोबाइल में कैसा दिखेगा, सिंपली हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। इस साइड में देखिए आपके सामने आइकन दिए गए हैं कि मोबाइल में कैसे दिखेगा और डेस्कटॉप में कैसे दिखेगा, ठीक है। तो अभी डेस्कटॉप मोड में है ये, मोबाइल के लिए सिंपली मोबाइल पे क्लिक करेंगे और इस तरीके से देखिए मोबाइल में आपका जो स्टोर है वो इस तरीके से दिखेगा। यहाँ पर आपके प्रोडक्ट लिस्ट होंगे इस तरीके से। यहाँ पर माई स्टोर लिखा हुआ है, वेलकम टू our store लिखा हुआ है। इस सभी को आप कस्टमाइज आराम से कर सकते हो। तो कस्टमाइज करने के लिए वापस से हम डेस्कटॉप मोड पर ही आ जाएंगे। इसके बाद यहाँ पर देखिए इस साइड में आपको सेक्शन दिए गए हैं, जिस भी सेक्शन में आपको यहाँ पर चेंजेस करने हैं वो सेक्शन आप यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। सबसे पहले दोस्तों हम यहाँ पर अपने स्टोर के लिए एक लोगो लगा लेते हैं। लोगो लगाने के लिए आपको सिंपली यहाँ पर इधर दिख रहा होगा ऐड सेक्शन, इस पर क्लिक करना है। देखिए मैं थोड़ी गलती कर दी, एक मिनट एक मिनट एक हमें हेडर पे क्लिक करना है, ठीक है। लोगो लगाने के लिए सिंपली हेडर पे यहाँ पर क्लिक किया मैंने, दिखाता हूँ एक बार से आपको। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा हेडर, दिख रहा है। यहाँ पर मैंने हेडर पे क्लिक किया, हेड क्लिक किया। इसके बाद यहाँ पर थीम सेटिंग पे क्लिक किया। इसके बाद देखिए सेलेक्ट इमेज वाला ऑप्शन आ गया है लोगो के लिए। तो लोगो के रूप में आपको जो भी इमेज यहाँ पर ऐड करनी है, जो लोगो अपना ऐड लगा ऐड करना है यहाँ पर, जो कि यहाँ पर आपको दिखाई देगा, वो आप यहाँ पर ऐड कर सकते हो, ठीक है। तो मैं अपना लोगो यहाँ पर ऐड कर लेता हूँ। अगर आपके पास लोगो नहीं है तो आप डायरेक्टली वेबसाइट से भी लोगो बनवा सकते हो। देखिए लोगो बनाने के लिए आप इस वेबसाइट का सहारा ले सकते हो, लूका डॉट कॉम, ठीक है। सिंपली यहाँ पर आपको अपनी कंपनी का नाम या अपनी दुकान का नाम या फिर अपने स्टोर का नाम रखना होगा, जो भी जिस भी नाम से आप काम स्टार्ट करना चाहते हो, ठीक है। फॉर एग्जांपल के लिए मान लीजिए मैं यहाँ पर बेबी ट्रक, ठीक है, बेबी ट्रक स्टोर के नाम से यहाँ पर मैं अकाउंट एक लोगो क्रिएट करवाना चाहता हूँ। लेट्स मेक लोगो पे क्लिक करेंगे।
इसके बाद आपको यहाँ पर अपने प्रोडक्ट टाइप सेलेक्ट करना होगा कि किस टाइप का आप स्टोर बनाना चाहते हो, किस प्रोडक्ट के लिए बनाना चाहते हो, ठीक है। तो मैं सिंपली आर्ट एंड क्राफ्ट पे क्लिक करूँगा। इसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। इसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पर कुछ लोगो आ चुके हैं। सिंपली हम यहाँ पर एक बार देख लेंगे, इसके पे क्लिक कर देता हूँ, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर pick some colours you like, इसको भी स्किप कर देता हूँ, ठीक है। इसके बाद कंपनी का नाम डाल देता हूँ, बेबी ट्रक स्टोर, ठीक है, कंटिन्यू। इसके बाद हैंडमेड क्राफ्ट, क्राफ्ट, इसके बाद कंटिन्यू। इसके बाद देखिए आपके सामने काफ़ी सारे लोगो आ जाएंगे। आपको जो भी लोगो यहाँ पर पसंद आ रहा है उसको आप इजीली डाउनलोड कर सकते हो। जैसे कि फॉर एग्जांपल के लिए मुझे आ, ये वाला लोगो पसंद आ रहा है, सिंपल है ये बिल्कुल, तो मैं सिंपली इसी पे क्लिक करूँगा, ठीक है। और इसके बाद दोस्तों यहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। अब हमारा यहाँ पर लोगो तैयार हो चुका है। चलिए इसको हम अब अपने ड्रॉप शिपिंग वाले स्टोर में अपलोड कर देते हैं। और यहाँ पर देखिए दोस्तों हमारा जो लोगो था वो ऐड हो चुका है, ठीक है। इसके बाद सिंपली हम नीचे करेंगे। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर अनाउंसमेंट बार पे क्लिक करना होगा और यहाँ पर आपको एक लाइन दिख रही होगी, ये है हमारा अनाउंसमेंट बार, जहाँ पर लिखा हुआ है वेलकम टू आवर स्टोर लिखा हुआ है। तो इसको आप चेंज कर सकते हो या फिर आप इसमें कुछ लिख सकते हो। जैसे कि मान लीजिए कोई ऑफर चल रहा है आपके स्टोर पे अभी, या आपने कोई एक्स्ट्रा डिस्काउंट्स निकाला है इस पर्टिकुलर टाइम के लिए, तो वो एक तरह से आप यहाँ पर लिख सकते हो। अगर आपको इस बार को हटाना है तो वो भी आप हटा सकते हो, ठीक है। नहीं तो सबसे बढ़िया ये रहेगा आप इसको चेंज कर दीजिए, ठीक है। चेंज करने के लिए सिंपली यहाँ पर एडिट पे क्लिक करना है। एक सेकेंड, यहाँ पर देखिए आपको दिखाई देगा वेलकम टू आवर स्टोर लिखा हुआ है, इस पर क्लिक करेंगे, इसको आप यहाँ से चेंज भी कर सकते हो, ठीक है। मैं लिखता हूँ यहाँ पर सिंपली फ्री शिपिंग, ठीक है, वर्ल्ड वाइड वाइड, ठीक है, लिख दिया मैंने। तो ऊपर देखिए लिखा गया फ्री शिपिंग वर्ल्ड वाइड। तो इस तरीके से आप कोई भी मैसेज यहाँ पर दे सकते हो, ठीक है। तो ये दूसरा काम था हमारा। इसके बाद वापस से आपको यहाँ पर बैक आ जाना है यहाँ पर, ठीक है। इसके बाद दोस्तों आपको अपने स्टोर का पहला पेज क्रिएट करना होगा। उसके लिए आप यहाँ पर दिख रहा होगा नीचे ऐड सेक्शन दिख रहा है यहाँ पर, आपको सिंपली इसी पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करेंगे।
सिंपली आपको यहाँ पर क्लिक करना है, ठीक है। फुटर वाले पे क्लिक नहीं करना, आपको करना है इस वाले पे, टेम्पलेट वाले पे क्लिक करना है, ठीक है दोस्तों। यहाँ पर आपको क्लिक करना है इधर, ठीक है। इसके बाद इमेज विद विद टेक्स्ट वाले पे क्लिक करना है। इसके बाद देखिए ये वाला पेज आपके सामने खुलेगा। यहाँ पर आप अपने प्रोडक्ट की इमेज ऐड कर सकते हो, साथ ही साथ उनके बारे में लिख सकते हो, ठीक है। फॉर एग्जांपल के लिए समझने के लिए मैं आपको दिखाया था यहाँ पर इस तरीके से आपका पेज खुलेगा। यहाँ पर आप इमेज सेलेक्ट कर सकते हो, सेलेक्ट इमेज पे क्लिक करके इस साइड में देखिए इधर दिख रहा है आपको यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर क्लिक करेंगे और जो भी इमेज आपके कंप्यूटर में पड़ी है जो आप अपलोड करना चाहते हो उसको अपलोड कर देना। अभी फ़िलहाल समझाने के लिए आपको मैं यहाँ पर एक्सप्लोर फ्री इमेज पर क्लिक करके दिखा देता हूँ। इस पर क्लिक करेंगे, इसके बाद यहाँ पर आप अपने हिसाब से प्रोडक्ट के हिसाब से आप लिख देंगे यहाँ पर, ठीक है। जैसे कि अभी लिखते हैं हम यहाँ पर। इसके बाद देखिए मैंने यहाँ पर कोई भी इमेज सेलेक्ट कर ली है, जैसे कि मान लीजिए हम इस इमेज को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। इसके बाद देखिए यहाँ पर हम इसको इमेज हाइट को रखेंगे सिंपली मीडियम, देखिए मीडियम हो गई है। और डेस्कटॉप इमेज विड्थ को रखेंगे यहाँ पर लार्ज, ठीक है। इसके बाद नीचे आएंगे डेस्कटॉप इमेज प्लेसमेंट, इसको रखेंगे हम यहाँ पर इमेज सेकंड। इसके बाद डेस्कटॉप कंटेंट अलाइनमेंट को रखेंगे यहाँ पर हम डेस्कटॉप कंटेंट पोजीशन रखेंगे मिडल, और इसके बाद डेस्कटॉप कंटेंट अलाइनमेंट को रखेंगे लेफ्ट, इसको रखा है मिडल, इसको रखा है लेफ्ट, इसको रखा है यहाँ पे हमने कंटेंट लेआउट को करेंगे ओवरलैप, ठीक है। इसके बाद कलर स्कीम को यहाँ पर देखिए दिख रहा होगा आपको, कलर स्कीम को करेंगे हम यहाँ पर बैकग्राउंड, ठीक है। इसके बाद आपको यहाँ पर टेक्स्ट पे क्लिक करना है, ठीक है। टेक्स्ट पे यहाँ पर क्लिक करेंगे हम। इसके बाद आपको यहाँ पर एडिट करना होगा इस टेक्स्ट को, ठीक है। इसके लिए सिंपली आप इस पर क्लिक करोगे, यहाँ पर इस साइड में क्लिक करोगे तो आपके सामने यहाँ पर ये ऑप्शन खुल जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आप जैसे कि मैं अपने केस में अपने स्टोर का नाम लिख दे रहा हूँ डायरेक्टली बेबी ट्रक स्टोर, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर हम अपने स्टोर के बारे में कुछ ब्रीफ में लिख सकते हैं, इसके बाद यहाँ पर हम करेंगे बटन पे क्लिक और बटन का नाम मैं ला देता हूँ यहाँ पर शॉप नाउ, ठीक है, नाउ। इसके बाद यहाँ पर आपको लिंक डालना पड़ेगा, जिसका मतलब ये होगा अगर कोई शॉप नाउ पे क्लिक करता है तो वो कहाँ पर जाएगा। तो यहाँ पर हम कर लेते हैं सिलेक्ट कलेक्शन पे क्लिक, इसके बाद ऑल कलेक्शन, ठीक है। इसके बाद आपको सिंपली ऊपर सेव पे क्लिक कर देना है ताकि ये सारी सेटिंग आपने जो करी है वो सेव हो जाए, ठीक है। इसके बाद दोस्तों हमें यहाँ पर एक इसी पेज पे ऐड सेक्शन वाले पे क्लिक करना है इस पे, ताकि जो हम कोई अगर कोई हमारे शॉप नाउ पे क्लिक करेगा तो वो हमारे ऑल कलेक्शन में पहुंचेगा, जहाँ पर हमारे सारे प्रोडक्ट रखे होंगे एक साथ में, ठीक है। तो वो पेज हमें बनाना पड़ेगा, अपने प्रोडक्ट्स ऐड करने पड़ेंगे। इसके लिए सिंपली यहाँ पर ऐड सेक्शन पे क्लिक करेंगे और कलेक्शन लिस्ट पे हम क्लिक करेंगे, ठीक है। इसके बाद देखिए आपका जो कलेक्शन लिस्ट है यहाँ पर इस तरीके से ओपन हो जाएगा। यहाँ पर दोस्तों आपको दिख रहा होगा कि अभी तक हमारा कोई भी प्रोडक्ट ऐड नहीं है, ये भी खाली है, ये भी खाली है और ये भी खाली है, ठीक है। तो हमें प्रोडक्ट ऐड करने पड़ेंगे। प्रोडक्ट ऐड किस तरीके से करने हैं, इसके लिए सिंपली आपको यहाँ पर एग्जिट पे राइट क्लिक करना है। इसके बाद open link in new tab पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर प्रोडक्ट पे क्लिक करना है। देखिए प्रोडक्ट पे यहाँ पर सिंपली क्लिक कर देना है इधर, ठीक है। इसके बाद देखिए वाला पेज आपके सामने खुलेगा। यहाँ पर आप ऐड प्रोडक्ट पे क्लिक करोगे, ठीक है। इसके बाद अपने प्रोडक्ट का नाम, जैसे कि शॉर्ट स्लीव टी शर्ट या पैंट, शर्ट, मग, जो भी आप सेल कर रहे हो उसका नाम यहाँ पर डालोगे। उसके बाद यहाँ पर आप उसके बारे में लिखोगे और यहाँ पर उसकी फ़ोटो को ऐड करोगे और नीचे के साइड में आप यहाँ पर <clears throat> उसका प्राइस ऐड करोगे। इसके बाद कंपेयर कंपेयर एट प्राइस यहाँ पर ऐड करोगे। इसके बाद charges tax on this product यहाँ पर आपको ऐड करना पड़ेगा। सब कुछ ऐड कर देना है यहाँ पर, ठीक है। जैसे कि फॉर एग्जांपल के लिए यहाँ पर एक सौ उनचास रुपये की मैं डालता हूँ यहाँ पर और कंपेयर डालता हूँ यहाँ पर cost charge tax on this product. तो यहाँ पर दोस्तों मान लीजिए मैं यहाँ पर आपके लिए हम आते हैं गूगल पे, ठीक है। गूगल पे हम किसी प्रोडक्ट का इमेज उठाएंगे और यहाँ पे अपलोड करेंगे। तो जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पे मैंने क्लिक किया। इसके बाद कुछ टॉयज़ है मान लीजिए जो बेबीज़ के लिए बहुत इम्पोर्टेंट है।
जैसे कि मान लीजिए ये हमारा है, हम इसी को ले लेते हैं यहाँ पे, ठीक है। इसकी इमेज यहाँ पे हम उठाते हैं, फिर क्लिक करते हैं, तो इसकी इमेज को मान लीजिए हम यहाँ से सेव कर लेते हैं, ठीक है। ठीक है दोस्तों, इस तरीके से देखिए मैंने यहाँ पर इसका नाम भी डाल दिया और डिस्क्रिप्शन भी मैंने वहीं से कॉपी करके डाल दिया और यहाँ पर उसकी फ़ोटो अपलोड कर दी, यहाँ पर उसका प्राइस डाल दिया, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर क्वांटिटी डाल दी। इसके बाद बाकी अगर आपको और डिटेल ऐड करनी है तो आप ऐड कर सकते हो, इसका जो वेट वगैरह है जो भी आपको ऐड करना है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर आपको स्टेटस एक्टिव एक्टिव रहेगा और सिंपली इसके बाद आपको सेव पे क्लिक कर देना है, ठीक है। इसके बाद सिंपली हम वापस से प्रोडक्ट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर देखिए दोस्तों हमारा जो पहला प्रोडक्ट था वो इस तरीके से यहाँ पर ऐड हो चुका है, ठीक है। इस तरीके से हमारा पहला प्रोडक्ट ऐड हो गया। इसी तरीके से आप और प्रोडक्ट भी ऐड कर सकते हो ऐड प्रोडक्ट पे क्लिक करके, ठीक है। तो सिर्फ समझाने के लिए मैं आपको बता दिया कि पहला प्रोडक्ट आपको किस तरीके से यहाँ पर ऐड करना है। ये हो गया आपका, ठीक है। इसके बाद क्या करना है आपको, इसके बाद दोस्तों आपको अपने प्रोडक्ट्स को अलग अलग कैटेगरी में बांटना पड़ेगा। तो बांटने के लिए सिंपली यहाँ पर आप कलेक्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर बाय डिफ़ॉल्ट एक आ रखा है होम पेज बन के, हम इसको सिंपली डिलीट कर देंगे पहले, ठीक है, कर दिया। इसके बाद यहाँ पर क्रिएट कलेक्शन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद देखिए ये वाला पेज खुलेगा। यहाँ पर मान लीजिए जो मैंने अभी प्रोडक्ट ऐड किया था कैक्टस वाला, उसको मुझे अलग कैटेगरी में रखना है, ठीक है। तो यहाँ पर रख देता हूँ मान लीजिए मैं टॉयज़, ठीक है, टॉयज़। इसके बाद यहाँ पर मैनुअली पे क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर हम <clears throat> ऐड इमेज पे क्लिक करेंगे और मैं वही इमेज यहाँ पर ऐड कर लेता हूँ, ठीक है। वही इमेज मैंने यहाँ पर भी ऐड कर ली। इसके बाद सिंपली यहाँ पर सेव पे क्लिक कर दिया, ठीक है। अब देखिए मेरी कलेक्शन यहाँ पर ऐड हो चुकी है, दिखा हूँ आपको मैं, ये मैं देखिए टॉयज़ में मेरी एक कलेक्शन यहाँ पर ऐड हो चुकी है। इसके बाद देखिए किसी प्रोडक्ट को कलेक्शन में ऐड करने के लिए सिंपली आपको प्रोडक्ट पे क्लिक करना है। उसके बाद मान लीजिए मुझे इस वाले प्रोडक्ट को अपने इस कैटेगरी में रखना था, पहले वाले जो मैंने कैटेगरी बनाई थी अभी कलेक्शन बनाया था, तो मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करूँगा। इसके बाद यहाँ पर ऐड टू कलेक्शन पे क्लिक करूँगा और टॉयज़ में इसको डाल दूँगा, ठीक है।
इसके बाद सेव कर दूंगा और यहाँ पर देखिए हमारा जो एक प्रोडक्ट था वो हमारे कलेक्शन वाले कैटेगरी में अलॉट हो गया है। इसके बाद देखिए आप दो तीन कैटेगरी बना सकते हो अलग अलग टाइप में, जैसे कि टॉयज़ की होगी मेरी, इसके बाद कार्स की हो गई, इसके बाद ड्रेसेस की हो गई, इस, इसके बाद जो सुपर हीरोज़ होते हैं उसकी हो गई। इस तरीके से हम अलग अलग टाइप की कैटेगरीज बना सकते हैं, ठीक है, समझ रहे हो। इसके बाद हम यहाँ वापस हम अपने एडिटर वाले पेज पर जाएंगे जहाँ से हम अभी इसमें आए थे। इसके बाद हम इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद देखिए यहाँ पर आपको <clears throat> इधर देखेगा इस साइड में दिख रहा है, तो सिंपली हमें यहाँ पर फर्स्ट वाले पे क्लिक करना है। ये फर्स्ट वाले पे यहाँ क्लिक किया मैंने। इसके बाद देखिए इधर आ जाएगा हमारा सामने, ठीक है। यहाँ पर हम क्रिएट कलेक्शन पे क्लिक करेंगे, सॉरी ये हमारे सामने जो हमने एक सेकंड दिखाता हूँ आपको, ये देखिए इस तरीके से पेज खुलेगा। यहाँ पर सेलेक्ट कलेक्शन पे क्लिक करना है और जो कलेक्शन हमने बनाया था, जो कैटेगरी बनाई थी या जो फोल्डर बनाया था उसका नाम आ जाएगा। तो टॉयज़ वाला आ गया, सिंपली हम इस पर क्लिक करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए हमारा जो कलेक्शन में वो टॉयज़ दिखा रहा है। इसी तरीके से मान लीजिए कार्स हो गया, सुपर हीरोज़ हो गए, इस तरीके से आप अलग अलग कलेक्शन में अलग अलग प्रोडक्ट ऐड कर सकते हो, ठीक है। टॉयज़ में मैंने एक टॉय ऐड किया है आपके सामने के लिए, दिखाने के लिए। तो इस तरीके से आप अलग अलग कलेक्शन में अलग अलग प्रोडक्ट ऐड कर सकते हो, ये आपका काम हो जाएगा, ठीक है। सेलेक्ट पे क्लिक करेंगे, इसके बाद सेव पे क्लिक कर देंगे तो हमारा ये जो अपडेट है वो हो जाएगा।
इसके बाद देखिए यहाँ पर ऑटोमेटिक यहाँ पर फीचर्स में भी हमारा ये प्रोडक्ट आ गया है, क्योंकि अभी एक ही प्रोडक्ट हमने ऐड किया है। और बाकी आप अगर ज़्यादा प्रोडक्ट ऐड करोगे तो आप ये फीचर वाला जो ऑप्शन है वो अपने आप कस्टमाइज़ कर सकते हो कि कौन सा प्रोडक्ट आपका फीचर में दिखे, ठीक है। अगर आपको इसको चेंज करना है, कलेक्शन को चेंज करना है, सिंपली आप इस पर क्लिक करोगे। इसके बाद एक यहाँ पर आ जाएगा कलेक्शन, इसको हम हटा सकते हैं और लिख सकते हैं find the perfect, find the perfect toy for your, find the perfect for your children, for your children, ठीक है, या चाइल्ड, ये लिख दिया देखिए मैंने, ठीक है। इसको हम छोटा बड़ा भी कर सकते हैं अपने हिसाब से, जैसा भी आपको यहाँ पर करना है। स्मॉल पे करेंगे, देखिए स्मॉल हो गई है। इस तरीके से आप यहाँ पर कर सकते हो, ठीक है। यहाँ से भी आप ऐड कर सकते हो कि कितने आपको कैटेगरी दिखानी है। हाँ, तीन के लिए यहाँ पर देखिए तीन हो गया, छोटा भी हो गया। इस तरीके से आप कस्टमाइज़ कर सकते हो। इसके बाद सेव पे जरूर क्लिक करना ताकि ये अपडेट हो सके।
इसके बाद दोस्तों आप अपने इस पेज के लिए और यहाँ पर लेआउट बना सकते हो। जैसे कि आप इस पर क्लिक करोगे, सिंपली ऐड कलेक्शन पे क्लिक, ऐड सेक्शन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर देखिए रिच टेक्स्ट आ गया। इस पर क्लिक करोगे तो आपके सामने ये वाला पेज खुलेगा। देखिए ये वाला, इसमें आप अपने ब्रांड के बारे में, अपने कंपनी के बारे में, अपने स्टोर के बारे में लिख सकते हो, डिस्क्राइब कर सकते हो, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर हम क्लिक करेंगे तो देखिए इमेज बैनर भी है यहाँ पर। इसके अलावा स्लाइड शो है, अगर आपको प्रोडक्ट के स्लाइड शो बनाना है तो वो ऐड कर सकते हो। इसके अलावा यहाँ पर आ गया आपका फीचर्ड प्रोडक्ट, जो कि बताया था मैंने आपको, अगर आपको किसी प्रोडक्ट को फीचर करना है कि भाई ये प्रोडक्ट अच्छे चल रहे हैं आज की डेट में, तो आप उनके लिए अलग बना सकते हो। इसके अलावा यहाँ पर हो गया आपका, अगर आपको किसी प्रोडक्ट के बारे में कंप्लीट डिटेल देनी है पहले ही पेज पे, तो उसके लिए आप अलग से एक पेज एक बना सकते हो यहाँ पर कि इस ये प्रोडक्ट रख देना, इसके बाद इसका प्राइस वगैरह रख देना, ठीक है। इस तरीके से आप अपने हिसाब से आ, या अपने इस पेज को कस्टमाइज़ यहाँ पर कर सकते हो। कर दिया। इसके बाद दोस्तों हमें वापस अपने इस पेज पे आना होगा, इस वाले पेज पे, ठीक है। अब बनाएंगे हम अपने Shopify स्टोर के लिए पॉलिसीज़ वगैरह। इसके बाद नीचे आपको यहाँ पर सेटिंग दिख रहा होगा, सेटिंग दिख रहा हुआ है, इस पर हम सिंपली क्लिक करेंगे, इधर क्लिक करेंगे। इसके बाद नीचे आपको दिख रहा होगा, नीचे आपको दिख रहा होगा पॉलिसीज पे क्लिक करना है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर आप अपने जो प्रोडक्ट की, अपने पेज की पॉलिसीज़ को लिख सकते हो, ठीक है। रिफंड पॉलिसी क्या है आपकी, प्राइवेसी पॉलिसी क्या है, ये सब आप यहाँ पर टर्म एंड कंडीशन वगैरह, Shopify की शॉपिंग पॉलिसी क्या है, सॉरी शिपिंग पॉलिसी क्या है, या कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन क्या है आपकी, वो सब यहाँ पर आप ऐड कर सकते हो, ठीक है। अगर आपके पास नहीं है तो आप ऑटोमेटिक भी करवा सकते हो इनसे। कैसे करवाओगे, आपको सिंपली यहाँ पर क्रिएट फ्रॉम टेम्पलेट पे क्लिक करना है। ऑटोमेटिक देखिए यहाँ पर आपका ये आ जाएगा और ऑटोमेटिक इसने हमारी जो डॉट कॉम है वो ले ली है, यहाँ पर भी ले ली है, ठीक है। इस तरीके से यहाँ पर ले लिया हमारी, ठीक है। इसके बाद इसी तरीके से आप प्राइवेसी पॉलिसी भी ऐड कर सकते हो, ठीक है। इसके बाद टर्म सर्विस भी ले सकते हो और इसके बाद यहाँ पर शिपिंग जो पॉलिसी है उसको भी यहाँ पर आप ऐड कर सकते हो और कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर ऐड करनी पड़ेगी अपने हिसाब से, ठीक है। तो ये सब कुछ आप ऐड कर लेना।
यहाँ पर आप अपने स्टोर का नाम, मोबाइल नंबर वगैरह, ईमेल आईडी हो गया, ये हो गया आपका, ये सब कुछ आप ऐड कर सकते हो। और शिपिंग पॉलिसीज़ यहाँ पर बताई नहीं गई है, हम देखते हैं अभी, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों देखिए आपको इस तरीके से सारी अपनी जो टर्म एंड कंडीशंस है उसको अच्छी तरीके से पढ़ के एक बार एडजस्ट भी कर लेना जहाँ पर आपको डालना है। जैसे कि मेरे केस में मैंने, आप यहाँ पर नीचे करोगे तो यहाँ पर देखिए हमारे स्टोर का नाम आ गया, ईमेल आईडी आ गई हमारी, इंडिया लिख दिया मैंने यहाँ पर, ठीक है। आप अपना एड्रेस भी ऐड कर सकते हो और यहाँ पर शिपिंग पॉलिसी जो मैंने यहाँ पर लिख दी है, ठीक है। इस तरीके से आप इसको कॉपी भी कर सकते हो अपने हिसाब से, ठीक है। और कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन में मेरे स्टोर का नाम आ गया, ईमेल आईडी आ गई है और हमारा जो फिजिकल एड्रेस है वो इंडिया में है, इस तरीके से मैंने लिख दिया है, ठीक है। तो यहाँ पर हम इस तरीके से इसको ऐड कर सकते हैं। इसके बाद सेव पे आपको डायरेक्टली क्लिक करना होगा। इसके बाद आपको इसको क्लोज करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको दिख रहा होगा ऑनलाइन स्टोर, इसके बाद नेविगेशन, ठीक है। इसके बाद हम फुटर मेनू पे क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर देखिए सर्च का एक मेनू पहले से बना हुआ है, इसको हम करेंगे डिलीट। इसके बाद ऐड मेनू आइटम पे क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर हमें नीचे सॉरी पॉलिसी पे जाना है। इसके बाद देखिए जो पॉलिसी अभी हमने ऐड की थी, जो पेज अभी बनाए थे, उन सभी को हम यहाँ पर ऐड कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद ऐड, इसके बाद देखिए हमने एक एक करके सारे जो अपने पॉलिसीज़ थी वो हमने ऐड कर ली हैं। इसके बाद सिंपली सेव पे क्लिक करेंगे। इसके बाद देखिए वापस से आप अपने एडिटर वाले पेज पे जाओगे और इसको यहाँ पर आप एक बार रिफ्रेश कर लोगे मान लीजिए, ठीक है। और यहाँ पर आप इसको नीचे करोगे तो नीचे साइड में देखिए होम पेज, इसके बाद देखिए नीचे की साइड में अगर आपको यहाँ पर अपने पॉलिसीज़ के लिंक नहीं दिखाई दे रहे हैं तो बता देता हूँ आपको, सिंपली यहाँ पर आपको दिख रहा होगा इस साइड में, देखिए इस साइड में लिखा हुआ है पॉलिसी लिंक लिखा हुआ है और यहाँ पर लिखा हुआ है शो पॉलिसी लिंक। इस पर आपको सिंपली क्लिक करना है, इधर क्लिक करना है, इधर इधर क्लिक करोगे तो यहाँ पर देखिए हमारे जो पॉलिसीज़ के पेज थे वो सारे आ गए हैं, refund policy, privacy, term and condition, shipping और कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन, ठीक है। तो इस तरीके से सारे यहाँ पर आने चाहिए आपके पेज पे, ठीक है। इसके बाद सिंपली ऊपर आप सेव पे क्लिक करेंगे ताकि सेटिंग सेव हो सके। इसके बाद दोस्तों एक चीज़ हमारी यहाँ पर रह गई है, ये आपको दिख रहा होगा, ये आपका नेविगेशन वाला पेज होता है जहाँ से कोई भी जो व्यूअर होता है वो क्लिक करके देख सकता है आपके पेजेस को, ठीक है, वेबसाइट्स को, स्टोर को। तो इसको आप चेंज कर सकते हो, अपने हिसाब से कस्टमाइज भी कर सकते हो। तो इसको चेंज करने के लिए, कस्टमाइज़ करने के लिए आपको सिंपली वापस से अपने इस वाले पेज पर आना होगा, स्टोर वाले पेज पे, ठीक है। यहाँ पर आने के बाद online स्टोर पे जाना है इसके बाद, ठीक है। इसके बाद नेविगेशन पे क्लिक करना है, इसके बाद मेन मेन्यू पे क्लिक करना है और यहाँ पर देखिए ये तीन ऑप्शन आपके सामने आ रहे थे पहले, इन चेंज तीनों को आप यहाँ से चेंज कर सकते हो, ठीक है। चेंज करने के लिए सिंपली इसके बाद देखिए जैसे कि मान लीजिए मुझे होम वाला पेज यहाँ से डिलीट करना है, ठीक है, ये कर दिया मैंने। इसके बाद मैंने ये कर दिया, ठीक है। इसके बाद ऐड मेन्यू आइटम पे क्लिक करेंगे, इसके बाद यहाँ क्लिक करेंगे, इसके बाद कलेक्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर जो हमने कलेक्शन बनाई थी वो कलेक्शन यहाँ पर सेट करेंगे। आपके पास जो भी कलेक्शन है आप एक एक करके सारे कलेक्शन यहाँ पर ऐड कर सकते हो। इसके बाद सिंपली ऐड पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर देखिए हमारी जो एक कलेक्शन है वो ऐड हो चुकी है। इस तरीके से आप एक एक करके अपने सारे कलेक्शन ऐड कर सकते हो, ठीक है। इसके बाद सेव कर देना है आपको। इसके बाद वापस से आपको इसी पेज पर आना होगा। इसके बाद देखिए इस पेज को अगर मैं यहाँ पर रिफ्रेश करता हूँ तो इस तरीके से देखिए यहाँ पर दोस्तों दो यहाँ पर जो चेंज किए थे वो आ चुके हैं, ठीक है। इस तरीके से आप एक एक करके काफ़ी सारे जो अलग अलग कैटेगरी है वो बना सकते हो, ठीक है। तो मैंने दो ही बनाई है समझाने के लिए आपको, आप कितने भी यहाँ पर ऐड कर सकते हो अपने हिसाब से, ठीक है। इसके बाद देखिए अगर आपको ये थीम चेंज करनी है अपनी, जैसे कि कलर वगैरह चेंज करना है, तो उसके लिए आपको यहाँ पर इस सेक्शन पे सेटिंग दिख रही होगी, यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा। इसके बाद ये वाला पेज खुलेगा, यहाँ पर आप कलर्स पे क्लिक करोगे। इसके बाद देखिए यहाँ पर आप अपने कलर्स को चेंज कर सकते हो। मान लीजिए आपको इस कलर को चेंज करना है, बैकग्राउंड कलर को, मान लीजिए मैं वाइट करता हूँ इसको, ठीक है। तो देखिए वाइट हो चुका है इस तरीके से, ये वाइट हो गया हमारा। इस तरीके से अगर हम यहाँ पर टेक्स्ट चेंज करना है तो टेक्स्ट भी चेंज कर सकते हैं। देखिए, ठीक है, वो दिख रहा होगा। इस तरीके से आप टेक्स्ट भी चेंज कर सकते हो यहाँ पर। देखिए रेड में हो गया इस तरीके से। तो ये चीज़ भी आप यहाँ पर कर सकते हो अपने हिसाब से। तो इसको ब्लैक करता हूँ मैं यहाँ पर, ठीक है, इसको ब्लैक ही रहने देंगे। ये हो गया हमारा ये। इसके बाद यहाँ पर वापस आता हूँ मैं, इसके बाद इसको सेव कर देता हूँ मैं। इसके बाद अगर आपको टाइपोग्राफी चेंज करनी है तो वो भी आप यहाँ से कर सकते हो अपने पेज की टाइपोग्राफी को। अभी ये वाला है फ़िलहाल, अगर चेंज करना है तो चेंज कर सकते हो। इसके बाद हम लोगो पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको दिख रहा होगा फेविकॉन इमेज, ठीक है, इस पर हम क्लिक करेंगे और मैं अपनी ही इमेज को यहाँ पर लूँगा, इस वाली इमेज को डन पे क्लिक करूँगा और यहाँ पर देखिए ये इमेज है वो मेरी फेविकॉन बन जाएगी और यहाँ पर ये शो करेगी ऊपर की साइड में, ठीक है। इसके बाद दोस्तों आप जो भी आपको चेंज करना है वो आप कर सकते हो अपने हिसाब से। इसके बाद दोस्तों जो हमने यहाँ पर फेविकॉन चेंज किया था, आपको दिख रहा होगा फेविकॉन इमेज, तो ये इमेज आपकी बेसिकली यहाँ पर शो करती है। जैसे कि देखिए शॉपिफाई की यहाँ पर ये शो कर रही है, ठीक है। इसी तरीके से देखिए अमेज़न की ये शो कर रही है। इसी तरीके से अगर आपको कोई लोगो ऐड करना है इस टाइप में, स्क्वायर टाइप में, तो वो आप फेविकॉन में ऐड कर सकते हैं जो आपके ब्राउज़र के ठीक यहाँ पर दिखेगा, ठीक है। तो वो आप अपने हिसाब से देख लेना। और इसके बाद मैं यहाँ पर सेव सेव पे क्लिक कर लेता हूँ सिंपली। इसके अलावा दोस्तों आपको एक चीज़ और बता देता हूँ मैं, अगर आपके पास सोशल मीडिया अकाउंट्स के लिंक हैं, जैसे कि आपका इंस्टाग्राम का हो गया, इसके अलावा यूट्यूब का हो गया, ट्विटर का हो गया, तो वो लिंक आप यहाँ पर सोशल मीडिया पर क्लिक करके ऐड भी कर सकते हो, फेसबुक वगैरह का, ठीक है। वो लिंक आपके यहाँ पर सबसे बॉटम में इधर शो होंगे, ठीक है दोस्तों। तो मैं फ़िलहाल यहाँ पर सेव पर क्लिक कर लेता हूँ। इसके बाद यहाँ पर, इसके बाद हम ऊपर होम पेज पे क्लिक करेंगे और प्रोडक्ट पेज पे क्लिक करेंगे, ठीक है। इस पर क्लिक करेंगे तो हमारा जो प्रोडक्ट पेज है वो इस तरीके से शो होगा। इसको आप एक बार चेक कर लीजिए और जो भी चीज़ आपको यहाँ पर एडिट करनी है वो आप एडिट कर सकते हो, ठीक है। वैसे सब कुछ देखिए ओके है, इस तरीके से पेज खुलेगा। अगर मोबाइल में कोई खोलेगा तो इस तरीके से उसके सामने यहाँ पर ओपन होगा, ठीक है। आप इसको अपने हिसाब से छोटा बड़ा भी कर सकते हो। देखिए को मैं डेस्कटॉप पर कर देता हूँ वापस से।
इसके अलावा दोस्तों अगर आप इस पर क्लिक करोगे और यहाँ पर आप अपने हिसाब से जिस भी पेज में चेंजेस करना चाहते हो उसको आप क्लिक करके चेंज कर सकते हो, ठीक है। अब बात करते हैं कॉन्टैक्ट पेज की, तो सिंपली यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर हम अदर्स पेजेस, इसके बाद यहाँ पर कॉन्टैक्ट पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर देखिए इस तरीके से कॉन्टैक्ट पेज खुल जाएगा। अगर आपको कुछ लिखना है तो आप लिख भी सकते हो। इसके लिए आप सबको इस पेज पर आना होगा। यहाँ पर हमें नेविगेशन पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको एक सेकंड पेजेस पे क्लिक करना है इधर, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर कॉन्टैक्ट पे क्लिक करना है और जो भी आप यहाँ पर टाइप करोगे वो आपका यहाँ पर लिख के आ जाएगा, ठीक है। जैसे कि फॉर एग्जांपल के लिए, और यहाँ पर मैंने लिख दिया, देखिए अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप इस नीचे देखिए फॉर्म को फिल कर दीजिए। इसका सिंपली सेव पे क्लिक करेंगे और इसके बाद वापस इस पेज पर आता हूँ और रिफ्रेश पे क्लिक करता हूँ तो देखिए इस तरीके से यहाँ पर ये शो करेगा, देखिए। और यहाँ पर देखिए दोस्तों इस तरीके से लिख के भी आ गया है, दिख रहा होगा आपको छोटा सा, यहाँ पर लिख के भी आ गया है इस तरीके से, ठीक है। इसके बाद दोस्तों आपका जो स्टोर है वो रेडी हो चुका है। अब एक बार आप मोबाइल व्यू पे चेक कर लीजिए, क्योंकि आपको पता है आज का मेन जो कस्टमर्स होते हैं वो मोबाइल पर ही होते हैं। तो आप मोबाइल में चेक कर लीजिए, मोबाइल में आपका वेबसाइट का, आपके स्टोर का व्यू किस तरीके से शो करेगा। तो ये है, अगर आपको इसमें कहीं पर भी कोई कमी लग रही है या फिर कोई पेज एक्स्ट्रा लग रहा है तो या छोटा लग रहा है, बड़ा लग रहा है, उस हिसाब से आप इसको एडिट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आप अपने हिसाब से देख लेना, अपने हिसाब से इसको आप छोटा बड़ा कर सकते हो, मैं आपको बता दिया सब कुछ, ठीक है। इसके बाद दोस्तों अपने स्टोर को लाइव करने के लिए आपको सिंपली वापस से इसी पेज पर आना होगा और यहाँ पर आपको online स्टोर पे क्लिक करना है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर प्रेफरेंसेस में क्लिक करना है, प्रेफरेंसेस पे, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर आपको अपने स्टोर का नाम लिखना पड़ेगा, ठीक है। और अपने स्टोर के बारे में कुछ लेना पड़ेगा ताकि लोग आसानी से पहचान सकें, आपके स्टोर को सर्च मार सकें। और देखिए इसके लिए मैंने यहाँ पर चैट जीपीटी का सहारा लिया है और यहाँ पर मैंने लिख दिया simply create a meta description for baby toy oriented store, ठीक है। तो यहाँ पर आ गया हमारा, इसको मैं सिंपली यहाँ से कॉपी कर लूँगा। इसके बाद वापस हम इसी पे आएंगे, यहाँ पर इसको कर देंगे पेस्ट, ठीक है, लिख दिया। इसके बाद यहाँ पर सोशल शेयरिंग इमेज प्रीव्यू छोड़ दीजिए। इसके बाद यहाँ पर दोस्तों आपको इसके बाद हम नीचे इधर आएंगे पासवर्ड प्रोडक्शन पे, ठीक है। इसके बाद दोस्तों देखिए अभी हमारी वेबसाइट पे पासवर्ड लगा हुआ है, इसका मतलब कोई भी अभी हमारे वेबसाइट को विजिट नहीं कर सकता और यूज़ नहीं कर सकता, ठीक है। तो इसको पासवर्ड को हटाने के लिए हमें यहाँ पर पिक ए प्लान पे क्लिक करना है और एक सेकेंड इसको पहले सेव कर लेते हैं। यहाँ पे सेव कर लिया मैंने, ठीक है। इसके बाद पिक ए प्लान पे क्लिक करेंगे। इसके बाद देखिए अभी फ़िलहाल के लिए यहाँ पर जो बेसिक प्लान है वो है बीस रुपये शुरू के तीन महीनों के लिए, ठीक है। इसके बाद देखिए हम चूज़ बेसिक पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर मैं बेसिक प्लान ले रहा हूँ और यहाँ पर आप अपने हिसाब से जो अमाउंट है वो सॉरी जो बिल है वो पेमेंट कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद देखिए मैंने यहाँ पर मंथली पे क्लिक कर दिया है और कंफर्म बिलिंग पे क्लिक कर दिया। इसके बाद यहाँ पर हमें अपना एड्रेस वगैरह डालना पड़ेगा। इसके बाद सेव पे क्लिक करना है और यहाँ पर पेमेंट कर देनी है, ठीक है। इसके बाद देखिए पेमेंट कर दिया हमने। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे, पासवर्ड प्रोटेक्शन पे यहाँ पे क्लिक करेंगे। इसके बाद सेव पे क्लिक करेंगे और उसके बाद देखिए दोस्तों हमारा जो स्टोर था वो लाइव हो चुका है और ऊपर लिख के भी आ गया online store is open for everyone. कोई भी हमारे स्टोर को विजिट कर सकता है और प्रोडक्ट को बाय कर सकता है, ठीक है। इसके बाद दोस्तों हमें कुछ सेटिंग और करनी पड़ेगी। इसके लिए सेटिंग पे क्लिक करते हैं सिंपली। इसके बाद यहाँ पर एडिट पे क्लिक करते हैं। इसके बाद यहाँ पर हम अपने स्टोर का नाम लिख देंगे इधर, ठीक है, फिर तो ठीक है। और यहाँ पर आप अपना नंबर डाल देना। इसके बाद अपनी ईमेल आईडी यहाँ पर डाल देना और जो इन्फॉर्मेशन है एड्रेस है वो डाल देना, ठीक है दोस्तों। ये सारी इन्फॉर्मेशन जब कोई प्रोडक्ट बाय करेगा उसके पास जाएंगी, तो कोई भी पर्सनल इन्फॉर्मेशन इसमें आप ना डालें, ठीक है दोस्तों। सब कुछ ऐड करने के बाद यहाँ पर आप प्राइवेसी इसमें सॉरी करेंसी में अपनी करेंसी ही डालें, जो भी आपकी करेंसी रहने वाली है, ठीक है। तो ये डालने के बाद सिंपली आपको सेव पे क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर पेमेंट मेथड ऐड करना पड़ेगा, जिससे कि जब कस्टमर आपको पे करेंगे तो वो पैसा आपके अकाउंट में आ सके और किस तरीके से वो पे कर सकते हैं ये आपको यहाँ पर ऐड करना पड़ेगा, ठीक है। तो इसके लिए सिंपली दिखाता हूँ आपको, पेमेंट पर क्लिक करना है आपको। इसके बाद चूज़ ए प्रोवाइडर पर क्लिक करना है और यहाँ पर देखिए काफ़ी सारे प्रोवाइडर आपको मिलेंगे। इसके लिए देखिए आपको सिंपली यहाँ पर ऐड पेमेंट मेथड पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने काफ़ी सारे ऑप्शन आ जाएंगे, जैसे कि वीज़ा आपका हो गया, ठीक है। तो हम यहाँ पर जो बेसिक पेमेंट मेथड है हमारा यूपीआई वाला, ठीक है।